आरती जी अक्षे जी पाकिस्तान से महराजी रादे रादे महराजी हम हमारी कोई संतान नहीं है और हम विग्रह सेवा में लगे हुए हैं मन कभी-कभी उदास हो जाता तो ऐसे में श्री जी से मांगना चाहिए कि हमें संतान दे क्योंकि हमने आपके संतान के मादेम से अच्छी तरह जानते हैं कि सब कर्म करते हैं अगर हमारे आपको सिद्धान्त की बात देता हूँ भाग में संतान है तो मांगो या ना मांगो रप्त हो जाएगी तो हमें निरास नहीं होना है और अगर नहीं है तो हमें लगता भी प्रयास भी नहीं करना चाहिए क्योंकि भागवत की कता सुनी आत्मदेवन ने बहुत प्रयास किया तो भी धुन्दुकारी फिसर्वनास लीला हमें लगता है कि भगवान को अपना मान करके और जीवन उनी के साहरे वितीत करे और वास्तविक बात है कि देखो पुत्र भी हो जाते हैं अगर संतान भी हो गई तो कोई विशेश संतान ऐसी वगवत कृपा पातर हो तो माता पिता को सुख देती ने कलियू गए है अब देख लुँ सब कुछ देने के बाद भी माता पिता को थपड़ खा कर जीवन बितीत करने पड़ प्रति भी न सूचे अगर भगवान दे देते हैं प्रशाद रूप से उनको अच्छी सिछा दे आधुनिक सिक्षा ही नहीं अध्यात्मिक सिक्षा भी दे आधुनिक सिक्षा तो बहुत ना होने के कारण जहां विद्ध अविनेयंद आती वहां उद्दन्ड हो रहे है माता पिता का पमान कर रहे है तो हमें लगता है भगवाद आश्रित रहे है सोक चिंटा करिये मत संतान हो जाती तुझ जैजैश्री रादे नहीं होती तुझ जै करके पुट्रूप में मांगा तो इसलिए हमें लगता है जी भगवान से प्यार करो उनकी इच्छा होगी तो पुट्रूप में आ जाएंगे उनकी इच्छा नहीं है तो उन की निर्वाह करने वाले हैं नास्तिक था और आपका सत्संग सुना तो सब छोड़ दिया गुरुदेव श्रीजी तो नास्तिक कैसे कह सकते हो आपको क्योंकि अगर सत्संग सुनना तो आस्तिक खता थी तभी तो सत्संग सुना नास्तिक सत्संग थोड़ी सुनता है आप पहले कुमार्ग गामी थे नास् महरजी सब छोड़ दिया, गुर्देव स्री जी किरपा से विंदावन नोकरी मिल रही है पर गुर्देव जो हाब बाहर रहता है, वो यहाँ नहीं रह पाता है? तुम्हारा भाव बनना चाहिए यहां रहेकर भाव बिगड़जा बिल्कुल मत रहो क्योंकि यहां रहने के लिए छमता चाहिए यह धाम है इन्नीज महल है प्रभु का दूर से रहकर भाव करो जिससे भजन बने और कमाव परिवार के सेवा करो अच्छा भोजन करो अच्छ आश्रन करते हैं जैसे की मतलब लोगों का बाता बरन गंदा है मेरा रहन से ने पांच छे बार आ गया स्रीजी की कृपा से मुझे मिलाए आपका संग और गुर्दे मतलब आसपास गाली देते हैं आपकी कृपा की अभिलना तो नहीं होती है इसमें मतलब और सब लोग बा आचरन गलत नहीं करने और सत्मार्ग के पतिग्त भी बन सकते हैं जब हम किसी के कमेंटस सुनेंगे तो हमारे विशह में क्या-। दूसरा की बात सुनने नहीं दूसरों को कट वचन बोलनाने दूसरों की अगहिलना करनी नहीं समझत लेए हैं ऐसे बहादुर बनकर इस करें, ऐसे आजावी मत रखना, सत्मार्ग का सब्ंपूर्ट कोई बिरला ही करता है निंद तो गिराने के लिए तो मिल जाएंगे, सब्पूर्ट करने वाले नहीं मिलेंगे, इसलिए हम किसी मित्र को सपूर्ट के लिए तो सोचे ना भगवान और भगवान के जनों का ही सपोर्ट होता है इस मार्ग में और बहादुर बनकर अकेले चला जाता है सत्प्रकाश जी पंजाब से रादे रादे मारा जी गुरुदेव आपके चलणों में कोटी कोटी डंडबत पड़ा हूं मारा जी मैं फिरोजपूर पंजाब से आया हूं डेरा बाबा श्रीचंद उदासी में तीस वर्श से गद्दी पर बैठा हूं महारा जी मेरे गुरुजी 2009 में पधार गए थे और उसके बाद पूजा पार्ट ध्यान में विगंद से आ रहे हैं महारा जी आप कृप्पा करके कोई समाधान करें क्या विगंद से आते हैं कि और अगर हैं तो अगे ंहरा जी महारा जी द्रूजी योगी थे महाँ-ंहाजोई थे तो बहुत बचते गऄ नचकाते थे कुछ Ohio से विए बञ्वाटव और शिवा करो तो ड़ clearly तो मैं बैठ गया गदी मेरे दो है और पांच में तो उसके बाद जब मेरे को बर्मांड के लिए बेजा बेजाओ बर्मांड करने में मने बगत दिक्कत बढ़ी आने रगी पार तो वापस आए तो गुरुजी बोलते अभी नहीं आना था पहले आगे तो ऐसा नहीं होना चाहिए था तो फिर मैंने का गुरुजी कलती होगी तो पर गजी बेढ़ के आगे दोलते यहीं बैठके अब शवेद शास्तर पड़े मैंने जो उन्होंने बताया कि यह गंत पड़े महां भार्त पड़ा फागवत पड़ा गीता पाड़ किया सभी शास्तर पड़े वेद भी मैंने पड करते हैं, उनका ध्यान भी करते हैं, लेकन दिक्स आजाथी । जो पहले बोला था उनुने, ऐसा समाईगा तो अपने आप चलता देखेगा कि ते द आख देख जयाएंगा बेटा, जब हिन दे जाएगा जब भी तो छलता चलता देखेगा मैं यहां बैटा हूं, फ्रिर कही है मैं और आतम यहीं जा रही है ऐसा समाये है वो अभी तक आज रहा तो गुरु जी तो चलरेगे तो पश्टावा रोने के लिए नहीं अब ऐसा अनभव नहीं करना आए कि गुरु जी चलेगए तो पश्टावा है जो आतमा वहीगुर्डियु आ आत्मा के सिवा और कोई गुर्देव नहीं है तन हजारों हो सकते हैं आत्मतत्त एक है और वो अचल है ये भी ध्यान रखना वो एक है अचल है वो देखता है चल को उसके ही पार जैसे चुम्बक लोहे का ऐसे हम परदे के पीछे रख लें और लोहे की वस्तमें रखे तो चुम्बक हम जैसे तो वो चलाए मान दिखाई देंगी लोहे की वस्तमें अचल चुम्बक के आकरश्वम से वो चलाए मान होती है ऐसे आत्म सक्त के चैतन चेतना से ये पूरा जगत चला है वो एक है वो आत्म शुरूप है वो अचल है, वो अविनासी है, वो निर्विकार है, उसमें कभी कोई विकार होता ही नहीं है, तो बिक्षेप सब्द तो न सोचो, और गुरुजी चले गए, अब ऐसा मत सोचो, आप में ही गुरुजी विराजमान हो गए, आप गुरु गादी पे बेटे हैं, आप गुरु बिराजमान यह है कि आप अपने गुरुदेव का भी पहंचान नहीं पा रहे हैं इसलिए आपको वियोग लग रहा है बोल सकता हूं बोलो वो तो वैसे मैं जब वनुबफ करता हूं तो उसमें लिखा बताया है कि जो मैं हूं वो मैं खुद परमात्मा हूं और कोई परमात्मा नहीं है जो मैं हूं वो ही परमात्मा है तो मैं ही आत्मा हरी और मैं दो नहीं एक हूं इसमें कोई अंतर नहीं है ल क्योंकि अनुभाव नहीं हुआ ना अब इस बेद को तो अभी मिटाने पाए न। तो यही चीज क्या है कि सास्तुरों का ग्यान होना अलग शीजए और अनुभाव होना अलग शीजए जब अनुभाव हो जाएगा तो जैसे कहा कि वेटा तेरा सरीर चलेगा और तू देखे अभी आज की चासत्संग सुना क्या आखिरी में हमने बताया था कि मकान में कमरा कमरा में भुईधरा की गुफा उसमें बैटा है और वो जो बैटा है वो तू ही है और तू जो है वो चिदानंद है चर्चा हुई थी आज एकान वही हमारा स्वरूप वहां हमारी पॉंचने उपारे अच्छा ये क्या है ये सवाल अपने से ही सुलजेगा इसमें सुलजना अपने कोई है बोले पन में गुरुजी के मैंने एक बार पूछा मैंने का गुरुजी ब्रह्मा बड़े हैं विश्यू बड़े हैं किशिव बड़े हैं तो गुरुजी बोले उन से तुम ब बस गुरुजनों के रास्य को समझ जाए गुरुजनों के वचन को समझ जाए और समझ के अनुभूख कर ले तो देखो एक चीज समझना है ब्रह्म है आत्मा है समुद्र और ये सब उसकी तरंगे हैं पस किर्पा तरो जी आप इतनी शर्दा से आया हूं मेरे तो आपके सब कुछ गुरु जैसे यह की दिखाई देते हूं वैसे ही आप हो जैसे गुरु थे ये तो आपकी पावंद रश्टी महराजी मैं तो आपका बालक भूले ब्रहमन के गर में पैदा हुए हैं तो रादे क आपके उपर विशेश कृपा है कि आप ऐसे पद पे बैठ कर भी इतने दैन्य है और आपके हिर्दय में गुरु के प्रतीतिनी प्रीती है तो निश्चित समझो उस गती को प्राप्त होना दोरिलब नहीं है जिसे गुरु चरणों में प्रीती है और दैन्य है आम रहित है उस पद का दिकारी हो ही जाता है किसी दिन गुरु कृपा होगी और प्रकास हो जाएगा अंदर आपको अपना अनुबह हो जाएगा अपने से अपना जानुबह हुआ तो खाते पीते चलते उठते बैठते सोते जाकते भी आप क्रिया ही नहीं किवल हो रहा है यह आप दे लेकिन इस्थिती में लाओ इसे, इस्थिती का मतलब है, अपनी किर्पा कीजिए, आप में गुरू है, गुरू जो है अप जो सब कुछ बता देते हैं, गुरू रूप में आपको आप देख रहा हूं, तो आज इसे फिर आप देखना, कहने के कुछ जरूरत नहीं है, चीजें बातों से नहीं होती है, चीजें अंदर से होती हैं, बस आप देखना, बस हमारी प्रार्थना ये जरूर है, कोई भी स्वास खाली ने जाए, ऐसा चलाओ, इतना आप करो, आगे काम खुद आप देख लेना, वो कहा नहीं जाता है, तो वहाँ आपके यूटूब म के लिए अब आना जाना बंद करो, कहीं भी बाहर मत जाओ, अपनी गुरू गादी पे रहो, और चिंतन प्रधान करो, क्योंकि देखो सरीर ज्यादा दिन नहीं टिकने वाला है, हमारी ये भी बात मान ले न, थोड़ा समय रह गया है, और काम बहुत बड़ा है, ऐसे निप अगला पता नहीं हमें मिले कि ना मिले, क्योंकि पीछे निप्टाने की कोशिस की नहीं नी पट पाया, जैसे गुरू के बचन जूटे नहीं होते, उन्होंने का पीछे तु सादू था, उन्हों पीछे काम नहीं हो पाया, अब कर ले हो, वो तो ऐसा बात बताते हैं, कहते जब कर इमृति होगी सूरे लोग अंदर जाएगा, सूरे लोग के बीच में जाएगा, अब यहां समझना है, कि गुरू जी नहीं कहा कि ब्रह्मा विश्नु अमहेश, तो आप समझो फिर सूरी चंद्रमा तो वो छोटी बात है, यह सब मेरे ही नाम है, यह सब मेरे ही रू करने की मेरे, आरत अधिकारी जब पावें गुड़ों तत्तन शाद दुरावें, यह नहीं समझ पाएगे, फिर इनके अंदर भावना और श्रद्दा में फर्क पड़ेगा, इसलिए हम कहरें, अब बस आप एक में चिंतन में लगो, और आना जाना कम करो, और एकांत सेवन करो, और आगे की बात खुद आप तक पहुंच जाएगी, बिना बोले पहुंच जाएगी, आप उसको सबज ले लाएगे, अंकित कुमार जी बिहार से, राधा वल्लव शिहर वेंश मारा जी, मारी जी आपकी शीमुक से सत्संग में सुना है कि आंत्रिक परिस्तिती यां बाहरी परिस्तिती जब हमारे जीवन में आती है तो वे श्री जी के से पास होके आती है, उसमें हमारे मंगल ही चिपाओता है। बाहर से, चिपाओता, शरीर से, मन से, वानी से और अहम स्वयम से वो जब समर्पित हो जाता है, तब उसके उपर भागवतिक विधान लागव होता है, करम विधान नहीं लागव होता है। नहीं तो जीव को फिर अवस्य में भोगत अव्यम करतम कर्म सुवासुवम। तो पहले सरनागती के तैयरी करो। हम पहले सरनागती के तैयरी करो। लगेगी अभी सरनागती की तरफ कदम बढ़ जहां सरनागती आती है यह तो अभी जो चर्चा सुन लेते हैं सुद्ध ज्यान की है इस शरनागती भक्ती की चर्चा है इसमें जहां सरनागती हुई इस्ट की ता निर्भय निश्चिंत निश्चोग अद्भो ता नंद राध उसके उपर जो विधान होगा भागवतिक विधान होगा कर्मे विधान नहीं होगा क्योंकि संसारी आदमी नहीं वो शर्नागत है वह समझ करें नुद आ इस्ट के विधान को आंतरिक और बाहर दुनों जगें देखता हुआ संतुष्ट आयेन केनवा वो संतुष्ट रेती परमात्म चिंतन में रेता उसकी स्थिती रेती अभी आपकी स्थिती थड़ी है अभी आप घबडा जाओगे आप परिशान हो जाओगे तो पहले सरनागती की तयारी करो सत्संग सुनो सरनागती की तयारी को जहां सरनागती किर्थी भटनागर जी जैपूर से राधा वल्लव श्री हरी विंच महारा जी आट महीं ने पहले मुझे आपका सानेते प्राप्त हुआ तभी से निरंतर प्रति दिन नाम जब करती हूं सत्संग एकांतिक बारतलाप सुनती हूं महारा जी आपकी श्री मुख से कई बार सुन लेते हैं आप अपने को इस्त्री माने हुए हैं तो आप नाटक नहीं कर रहे हैं आप इस्त्री का नाटक नहीं कर रहे हैं आप सच्छी में इस्त्री हैं आप अपने को पत्नी माने हुए हैं पत्नी का नाटक करना था लेकिन आप सच्छी में पत्नी हो गई तो आपको भा जाए नो कोई रानी है नाटक मंच पर है यह जगत नाटक का मंच है या नो कोई पती है नो कोई पुत्र है नो कोई पिता है एक नाटक है थोड़ी देर के लिए लेकिन नाटक कौन मानता है सत्य मानता है इसे पुत्र के वियोग में उसकी हालत क्या हो जाएगी आप सुचो नाटक माना था किया और जो नाटक मांते हैं उनको कोई फरक नहीं होता आये की हुझ्यत नहीं ग्धे की तलास नहीं जन्मा तो भगवान के चnyah उसको संयोग बियोग में invested सुक्कान वोट, दुंदैर भी मुकता होता है, लेकिन इतना बड़ा जगा हुआ, पर उसकोू बिरला ही होता है, अपने लोग नाटक नहीं कर रहें, अपने लोग सत्यमelshyssे मन रहें, वाय चूँझे हो जाता है, कि या कब तक सब मुत ऎकर जों। तो जिसे नाटक में सिपाही बका रोल हुआ, चोर को पीट रहा है, तो ना चोर को दुख है, ना उसको सुख है, पर एक टिंग पूरी वैसे ही कर रहा है, यहां हम सत्य मान लिए अपने को सरीर, सत्य मान लिए अपने समंद, तो अब हमारा मन भारी तो ही जाएगा, क्योंकि दो गंटे के लिए राजारानी का रोलता, ऐसे ही अव्यक्तादीनी भूतानी व्यक्त मध् cardiacानी भारत, अव्यक्त निधनानी उतत्र का परिदेवना, तुम पहले इस्ट्री नहीं थी, तुम बाद में इस्ट्री नहीं रहोगी, बीच में सत्री शरीर मिला है, बीच के ना जब करो, तो मन कभी भारी नहीं होगा, आप कर्तबे में चूक करेंगी, भजन करेंगी नहीं, तो मन तो भारी हो जाएगा, मन फस जाएगा माया में, इसी कतना माया है, सोज़ पारी बच्चा? हाँ, अभी नाटक नहीं कर रहे हैं, अभी सत्य में हो, तभी मन भारी हो गया, नाटक में परिसाद ही नहीं होगी हमारा घंते से तात पर बच्चा नहीं है तो राधा पूँछा लगाए तो राधा राधा पति को पुर्शाद पवा रहे तो मेरे प्रभू पा रहे है राधा, राधा, हम घंटे पे नहीं ले जाते, ग्रेश्थी में ये घंटे वाली साधना ठीक नहीं है, ग्रेश्थी में कार्य वाली साधना ठीक है, फुत्र को इश्णान करा रहे सजा, राधा, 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 अंदर से राधा, राधा, चल रा, बारसे से, बहुत बड़ नाटक अगर परिफेक्ट कर ला है तो ठही देखो तुम तो दो गंटे वजन करती होगी अपने लोग बच्पन से के अगर जरूरत पड़ती तुमानों सेक्णों से जवान सादक हैं अगर जरा सी चूख हुई तो गुस्सा नहीं है पर हमें गुस्सा का नाटा ए अब एकद संदी बात की तरफ आँक उठा कि भी नहीं देखेगा तो क्या हरदे कठोर हो गया क्या नाटक करना है प्रभू ने नाटक किया सिखा तो अब हम नाटक कर रहेंगे गुरू का तो अब हम आवसकता पड़ेगी तो उनके दो स्निवरत्ती के लिए हम गुस्सा भी करेंगे आउसकता पड़ेगे तो एक दोच पत भी लगा देंगे। उनका परममंगल, उनका परमकल्यान, उसमें थोड़ी होता है। नहीं, अभी नाटक में कमी हो रही है। बिलकुल वैसे ही रहनार, हमको जो रून मिला है वैसे हमें असली में गुसा नहीं होना हमें असली में दोस कि या जाता है उसको सासन में रखा जाता है ऐसे तो फिर अगर ऐसे तो फिर लुट जाओगी संसार का सुरूप परेशाल हो जाओगी मतलब अंदर का सुख लुट जाएगा क्योंकि फिर बाहर ने बहुत सासन भक्त को भगवत मार्ग के पति को अपने हरदयरु के धन को होकर वō एससे सेवा करेंगे जिसे संसारी आदमी करता है तब ही हमारा नाटक से ही माना जाएगा नहीं को फिगल बड़ हो जाएगा संसार में रहकर बहुत अच्छी तरह भजन हो सकता है केवल उसकी प्रक्लिया जाने उसकी यूक्ति जाने पती पत्नी पूत्र परिवार के बीच में रहकर भजन करके वो भगवान गुप्राप्ट कर सकता है सबच्पारियाप यह जरूर मानते हैं कि हरदय द्रवित होता है पर उसे द्रवित हरदय में बीवेक भी तो होता है बीवेक के द्वारा हम उसके कंट्रोल करते हैं उसे सासन में रखते हैं और हम जैसा बेवार चाहिए हो ऐसा बेवार करते हैं ऐसे चलिए आप विजे विक्रम सिंग जी अमेटी से वालव प्रियर विवेंश पुजी गुरुदेव आपकी चरणों में चरण सपर्ष अरजी इनका शायत एक प्रशना है कि राजनीतिंग में मलब बरस्टाचारी और अप्रादी धनवान के सारे जल्दी उच्पत प्राप्त कर लेते हैं हमारे आप प्रशन का उत्तर परशनल साधना का दिया जता है हम समाज के लाइक नहीं है हमारे पास जो आ गया और वो अपना परशनल उत्तर करता है तो हम उसे उत्तर देते समाज में क्या हो रहा है इसके उत्तर के लिए और कहीं प्रशन किया जा हम उत्तर नहीं दे पाएंगे हम उत्तर देते परशनल आपको शाधना में क्या परशनी आपको भगवत उपासना में क्या परशनी या आप राज नेता है तो आपको परशनल कहा प्रेसानी इस पर हम हो तर देते समाज में प्रश्टाचार हो रहाँ इसका उत्तर नहीं नहीं करता है अगर हम अप ख्थिस प्रश्टाचार खताब हो जाएगा हम उसको अंगली कर होई हम अपने अचरांग छुदार ले तो हमारा अपसाद 라 आप अपना सुधार लो, तो हमारा एक समुदाइस उधार ना شुरू हुआ, तो दीर दीर पूरा समुदाइसा उधार जाएगा, हम लोग क्या है, हम दूसरों को अंगूली करते हैं, कि वो चोर है, लेकिन हम खुद चोर हैं, हम चोरी नहीं सुधार पाते हैं, हमारी थोड़ लगा destreetशी भोई अज़रा कुली बात एक उडताई अपने लोगी तो बनाते है तुब्रश्टाचार बंता कौन है अपने में से ये एक बन जाता एथ तो उसी का में चुदार करना है अच्छा हमारे हाँ क्या है चुकि अध्यात्मी की चर्चा होती है तो हम उसे राजनिती तोर तरीके पे नहीं ले जाना चाहते है यहां अगर कोई राजनितिक भी आता है तो परस्नल बोलिए आप अपने पद में क्या तुरूटी कर रहे हैं आपको क्या सुधार करना है उस विशाय में बोलिए तो हमारी चर्चा रंग लाएगी हम कभी ऐसी नहीं चर्चा की महरात समाज में ये हो रहा है तो हम क्या करें ह है आपको क्या सुधार करला है उस विशाय में हम चर्चा करते क्योंकि प्रजंट्टाप हमारे सामने हैं वर्तमान में आप उत्तर लीजे अपने को ले करwives हमआज को सुधार के लिए हम योगी नहीं है हाँ समाज के सुधार के यो गिरे और आज अगर समाज सुधर रही है आपको अगर दिखाई दे रहा हो तो अगर समाज सुधर रही है तो वर्तमान के ही उपदेश चे सुधर रही है यहां किसी की निंदा ने किसी की अवहिलना ने डाठ है तो आपको है सामने बैठे हो अब आप सुधर गए ना तो समाज सुधर जाएगी, तो हमें लगता है हम लोगों को स्वयम का सुधर करें, तो हमारी समाज सुधर जाएगी, समाज कौन है, हमी चार लोग मिलके तो समाज है, समाज का नेता कौन है, हमारे में 104 लोगों में एक तयार होता है, तो हमारी बुद्ध ब्रष्ठ तो युक्ते है तो सथ्य मार्गे के पतिगे तो अगर उम चार्वक दृंगे न, तो हम赤लिश को लपेट लेंगे सुधारने में और चार बिगड़ंगे न, तो चार्वका हें न, तो चार्वक लपेट लेंगे विगअगे हैं। तो हम बहुत हिस्सा भारत का सुधार लेंगे, तुम चार को समालोगे, तुम चार को समालोगे, तो हमारा भारत सुधार जाएगा, पर हम लोगों की बुद्धी मारी गई है, हम खुद सुधारना नहीं चाहते, दूसरे को सत्यवादी, हम जोट बोलें, दूसरा ब्रह्म चा ना प्रवचन रंग लाता है और ना किसी भी तरह का भासर रंग लाता है अगर हम अपने को सुधार के बोलेंगे तो तुमारी खोपड़ी में हमारी बात चड़ जाएगी और जबर जस्ती आपका सुधार कर देगी अगर हम सुधार के बोलें सुधार के बोलें ना जो बोले और हम खुद अपने आचरण में वही उतारते हैं, तो आपके उपर भूत की तरह हमारी बात चड़ जाएगी, और आपको सुधार हो जाएगा, और अगर हम डूबलीकेट बोलेगे न, अंदर रुपे की चाहत, अंदर भोगों की चाहत, और बैरागी की बात करेंगे, तो ए एक को भी बाइरागे नहीं चड़ेगा, एक को भी हमारी बात नहीं रंग लाएगी, तो हमें लगता है सबाज की छोड़े, हम अपने लोग अपना-पना सुधार करें, तो समाज का अपने आप सुधार हो जाएगा, राष्ट अपने आप उज्वल भविस्य वाला हो पास जाओ गर वो इमानदार अपने को न बोले तो हमें बताना, जैसे आप बोल रहे हो, कि एक इमानदार सत्य आद्मी राजिनिता में कैसे जाए, तो आप यही सब्द सबसे सुनोगे, नहीं सुनोगे, कोई अपने को कहेगा, मैं ब्रेष्ट लेता हूँ, अब बुलेग कोई कहेगा, तो कोई आपको भी कह सकता है, लेकिन आप सत्य बे चलोगे, तो आपको कोई पराजित नहीं कर सकता, आप प्रकासित हो जाएंगे, आप कोसिस कीजिए, हमारे, आपको कोई पद मिला है अभी तक, जी महराजी मैं पुरवांचल विकास बोड का सदस्य हूँ, तो आप अपने पद का अगर सच्चाई से पालन कर रहे हैं, तो भगवान देख रहा है, तो आपको आगे उठाने के लिए भगवान तयार है, बस महराजी सर की इच्छा मान करें, यह द्यान रखना कि अपने पद का प्रियोग अपने लिए नहीं होता है, समाज के लिए ह होता है, हर पद समाज का सेवक होता है, हर पद हमारी समाज का सेवक पद होता है, चाहे वो कोई भी हो, वो सेवक पद ही माला जाता है, लहीं माला जाता है, अगर इस बाहों में आप रहोगे, कि मैं समाज का सेवक हूँ, तो बहुत बड़ी सेवा मिल सकते हैं, और अपने स के फंदे को भी ऐसे गले पे डाला है जैसे ब्याह का जैमाला डाला बंदे मात्रम और ऐसे फासी के फंदे के जूल गए जब देखा लड़ते लड़ते चंद से खराजात जी ने कि अब मैं दूस्मनों के चुंगल में फस जाओंगा तो अपने को सूट कर लिया तो हम यह पुस्प जैसा होता है ऐसे हमारे राजनेता हमारे राष्ट को सुख पहुचा सकते हैं लेकिन राष्ट पदवी का भोग करने की वासना वाला फिर तो नहीं हो सकता है नहीं हो सकता ना तो राष्ट पदवी के भोग का त्याक करके जो पद मिला है इमामदारे से आप क कि मैं दूसरों को अंगुली ना करूं हम स्वयम आगे बढ़ें तो हमारे आचरन दूसरों का मुकालापने आप कर देंगे जो असत आचरन से चल रहें हम उधारन होंगे उनके यदि हम सत्यता से चले और कल अगर वह सुधर जाएं तो भी सत्य हो सकते हैं तो दोशी कौन जो दोशों को श्वयकार कर रहा है अगर वो दोशों को छोड़ दे तो निर्दोस ना हो जाए तो कोई भी ब्रष्ट नहीं है कोई भी ब्रष्ट नहीं है हमको कोशिस करना है कि हम ऐसा प्रमान बने ऐसा उधारन बने कि जो ब्रष्ट आचरन में वो भी ब्रष्टता का त्या कर सच्चे देश वक्त बन जाएं तो हमको क्या करना अपने राष्ट को यदि उज्जल और मजबूत बनाना है तो ग्रणा और नफरत से पहले हमको दूर उठना पड़ेगा हमें जो ब्रष्ट है उनसे भी हाथ मिलाना होगा और अपने सत्यता के परमान उनमें डालके उनकी ब्रष्टता अटानी होगी तो वो भी हमारे देश के सेवक बल जाएगे ऐसा हमारा बाव रहता है कि हम सब बदल सकते हैं हम सब सुधर सकते हैं एक बार सुधरने की कोशिस की जाए और इतने महान बनिये अंदर से अध्यात्मिक कि सामने वाले का परिवर्तन कर देजे साम तो आप नहीं छोड़ पाओगे हम जो कह Odyssey रहें तो हम भजन करेंगे और यह वो भजन आपको देंगे और फ़िर प्रार्थन करेंगे कि प्रविन की बुद्धि कृouveर्तन कर दो घ यही तो हम चार है थे यह हमारा उद्देश से रहता है किसी को नीचा दिखाना या किसी के निंदा करना या किसी को भरष्ट कहना यह हमारे पतन का कारण बन जाएगा हमको उत्तम बनना है और हमारे राष्ट को उत्तम हमारे राष्ट में जो भी हैं वो हमारे घर के हैं कोई दूसरा नहीं है अगर गलत है हमारा भाई तो हम उसको सुधारने की चेस्टा करेंगे लेकिन है हमारा भाई है हमारा भारती हम उसको इस द्रश्टी से नहीं दे सकते कि उसके निंदा करें और उसके हानी हो हम चाहेंगे जैसे हमारा भाई गलत है तो हम उसको सुधारें और अच्छा आदमी बने ऐसे हमारे राष्ट का हर नेता हर समाज मेरा भाई है भारत माता कि हम एक संतान है सब तो हम दोशार उपर ना करके उज्वल भविस्य के उनकी काम ना करें और स्वयम अच्छे अध्यात्मिक राजनेता बने अध्यात्म और राजनेता दोनों मिलकर महराजी मैं अभी तक की राजनीत में बैनर कर्म से ही अपने सोसता रहता हूं कि कि इशवर ने मुझे इसलाइक बनाया माध्यम बनाया निमित बनाया है हो शेवा करता रहूं बड़ के मेंबर के रूप में महाराजी जितना होब करता है क्योंकि यह हमारा जो राजनीत का छेत्र है यह बड़ा उतार चढ़ावाला छेत्र है इसमें कहते हैं कि विकार की साधन सहज उपलब्द हो मन में विकार ना है यह पड़ी साध्र अध्यात में इसलिए तो चाहिए ना आप जैसे पूझ गुर्देयों के ही आसिरवास से संभावगा क्योंकि मैं तो बहुत छोटा आद्मियु उन्हों ग्यान है नतब है नसाधना है आप सबका प्रेम और भक्तिये पूझ बिल्कुल आप चलिए आप चलिए हाँ थोड़ा पहले सबने में थोड़ा सा लगा था आप सही आप बोले है अच्छे से चलो और हमारे समाज को सुख पहुचा ठीक यह कह रहें कि यह पाकिस्तान में रहते हैं हम राधामादव की सेवा भी कर रहे हैं और हरी नाम भी कर लेते हैं महराज जी वहाँ पे साधू संगती नही पूजा जते हो क्या तो मुबाइल से तो आप रोज देख सकते हो जो यहां की कथा होती है इसलिए हमने अनुमति दे रखा है यह जो एकांतिक है सत्संग है स्रीजी की आरती है पूजा है सब कुछ पढ़ता है आप रोज मुबाइल से देखे मान लीजे कि मैं रोज दर्सन कीजिए रोज ब्रंदावन का आनंद आपको मुबाइल से मिल जाएगा है तो पाकिस्तान तो अपने घर है कोई दूर से भाई हमारे घर का तो हिस्सा है भाई हमारा बड़ा घर है उसके हिस्से हो गए हैं लेकिन हम तो कहते हैं यह सुख तो अमेरिका में बैठे ल जाए यह अंत्र का दोश भी इतना बड़ा है कि नए बच्चे बरबाद होते चले जा रहे तो हम यह न सूचे कि अगर सादू समागम वाने मिल रहा है तो हमारा जीवन बैर्थ चला जाएगा नहीं आप मुबाइल से सादू समागम कर सकते आप टीवी में सत्संग चलाए बैठ करके भाव से कि मैं सत्संग कर रही है तो आपको वैसी लाव मिलेगा दो अगर वो परभाव ना होता मुबाइल का तो हमें लगता है जो सत्संग काम तो करी रहा है जिसे बच्चा बोला यह आज मारे सामने लेकिन यह गंदी बाते हैं बहुत पहले चोड़ दिया कै इसका मतलब प्रगट से जो लाव मिलता है वही मुबाइल से मिल रहा है अगर ना मिला होता तो छोटी-छोटी बच्चे कैसे परिवर्तित हो रहे जवान भाई गंदे आदते छोड़ रहे हैं तो अगर प्रगट के सत्संग में एकेवल लाव है तो ऐसा नहीं मुबाइल के सत्संग में वही लाव है जो प्रगटके सत्संग में लाव है क्योंकि यह सब छोड़ रहे हैं तो हमें लगता है साभ मान लीजिए कि हम जो यंत्रों में प्रगट सत्संग ही है वह निश्फल नहीं जाएगा वह इसे ह occur देगा जैसे हम सादो-स्रमागं प्रगट में करते हैं गलत बात है जब हम मुबायल से सुनते हैं तो आचरान हमारे बदलते हैं हमारे बदलने बच्चा भी बता रहा है न हुमाayo सामने प्रमाण है न तो यहां परिवर्तन हुआ इसके अंधर परिवर्तन हुआ哈哈 तो किसी के कहने से कह सब्सक्राइब तुम प्रत्यक्षा प्रमाण ah तो वह बात वाल होंगे कि यह बात वाल होंगे कि मुवाइल हैं भगवार मिलेंगे नहीं मुवाइल वे जो बात सुनते हैं यहां होता है घंदी बात है गलत बात नहीं वह उपहास कर रहे हैं उस भी साथ्थ्री जी है आप हरीहर प्रिंदावन में मोती जील में इब्राजते हैं और सनातन संस्कृति के लिए बहुत बड़ी आपने मुहिंपूरे देश में सभी सनातनियों को जागरू कर रहे हैं और धर्म के मार्ग पर प्रशस्त कर जीवन का परमलाव है कि हमारे द्वारा किसी का भी मंगल हो किसी का ही तो और इसका फल यह हो कि हम अखंड भगवद इश्मृति को प्राप्थ हो क्योंकि ये शब जितने भी हमारे साधन के अंग है उस अंग की पुर्णता प्राण सकती है इस्मृति जितना भी सास्त्र में साधन बरणन किया गया है वो मानों शरीर का अंग बरणन किया गया है और जो शरीर का संशलन है वो जैसे प्राणों से होता है ऐसे साधना का प्राण है इस्मृति यदि भगवद इस्मृति विहीन बड़े से बड़ा साधन तो लोक लोक आंतर के शुखों की प्राप्टि हो सकती लेकिन भगवद साक्षातकार नहीं भगवद प्राप्टि नहीं इसलिए हर कार करते हुए अच्चित भावना से युप्त होकर इस्मृति में डूबने का प्रयास किया जाए वो चाहे नाम इस्मृति हो या रूप इस्मृति हो या लेला इस्मृति हो या धाम इस्मृति हो अगर भगवद इस्मर्ती का निरंतर तार नहीं चल पा रहा तो अभी हमारे जीवन में अधूरापन है हमारे जीवन की पुर्णता भगवद इस्मर्ती ही होगी कोई भी हो कहीं भी हो कैसे भी हो इस्मर्ती परायन भगवद प्राप्ती का ही परम्हेत है अगर ये अनन्य चिंतन नहीं है तो गोश्वामी जी कहने शोशव धरम करम जरी जाओ जहन राम पद पंकज भाओ जोग कु जोग ज्यान अग्यानू जहन नहीं राम प्रेम परधानू सवसाधन कर ये फल सुन्दर प्रभुपद पंकज प्रीति निरंतर यसे इस्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात विमुच्यते नमस्तस्मई विष्णवे प्रभुविष्णवे इस्मर्ती मधुर मधुर इस्मर्ती अंदर ही अंदर भगवद इस्मर्ती का तार अभ्यावरत भजनात अखंड इस्मर्ती फिर जितने भी धर्म कर्म हैं एस साब भगवत स्वरूप हो जाते हैं हमारी इस्मर्ती विश्याकार हमारी इस्मर्ती जगदाकार हमारी इस्मर्ती देहाविमान से युक्त देशमंधों के सुखों में भोगों में कोई खास बात नहीं होई जीवन में, बस ये बात देखो भगवान की कृपा से अपने लोगों का मिलन होता है। इस्मृति है। जब तो सुमिरन भजन न होई। इस्मृति के साथ सेवा। सुमिरन इस्मृति और भजधात सेवायां भजन। मतलब आपकी सेवा इस्मृति के साथ मतलब मामनिश्मर युद्चे। मेरी इस्मृति इस्मृति और अपने कर्तब का पालां। बस ये सार बात समझ में आई है। जो जहां है रिदा जना। जैसे भगवत चर्चा, भगवन नाम, भगवत इस्मृति इस सबसे बड़ा दानी जो श्वयम इस्मरन करे और दूसरे को इस्मरन कराए। पर वो तभी हो सकता है जब कथियंति चाहे मामनित्यम और तुश्यंति चाहे रमन ती चाहे। इसको बहुत आंतरिक भावसे समझना है। कथेंति चे माम नित्यम लेकिन तुष्यंति चे रमान्ति चे उसी में तुष्यंति चे रमान्ति चे पर ये चीज थोड़ा हट जाती है कथेंति चे माम नित्यम ये तो हो सकता है लेकिन तुष्यंति चे रमान्ति चे इसमें अंतराया जाता है धन भोग वाशनात्मक क्रिराएं अब कथेंति चे ते माम नित्यम का रस नहीं मिल पाएगा चोथी भगति मम गुनगन करे कपट तजी कथेंति चे माम नित्यम तुष्यंति चे रमान्ति चे तुष्यंति चे रमान्ति चे ये अमें ध्यान और ये ही है इसमर्ति जब उनकी रूप इसमर्ति में उनकी लिला इसमर्ति में ये परामन्स सही तास्रीमत भागवत न इतनी समर्थ है कि और किसी साधन की जरूरत नहीं इसके साथ दिन में इस पश्ट प्रेत भगवत पारसद बनके बिमान में जा रहा है ले जा रहा है बस देख लो प्रश्णुवा गोकर्ण जी कहां ये कथा तो सब ने सुनी धल में भेद क्यों एक भी मान क्यों सबके लिए क्यों ले आया क्योंकि तुस्यंतिचर रमन्तिचर नहीं थे ये तुस्यंतिचर रमन्तिचर ना होने के कारण और इसने भूख प्यास सबका त्याग करके ये इसी में तुस्यंतिचर रमन्तिचर इसलिए बिमान इसके लिए आया है अगली बार फिर तैयरी करो तो बिमान हम सबके लिए लाएगे और तैयारी की गई और बिमान आया सबके लिए और सब गए भगवत तुरू स्रीमद भागवत कल यूग में क्या मतब हर यूग के लिए क्योंकि भगवान की पावंचर चाल ना परम बरदान है बस इसका सही धेंग से प्रियोग किया जैसे आउशदी है ना उसको अनुपान के सही प्रियोग किया तो रोग में बहुत जल्ली लाप प्रदान करती है हमारा उद्देश भगवत प्रीति प्राप्त करना हो और सुनने वाले का उद्देश भी भगवत प्रीति प्राप्त करना हो फिर जो चर्चा होगी बड़ा रंग आएगा बहुत रंग आएगा और जब हमारा पाप मोचन केवल होता है तो उसमें रम अंति की बुद्धी न पाप बोचन करने का तो अमोग उपाए है जैसे कभी भूणत्या गर्वत्या किये हुए ग्रेश्ट जन होते हैं और हम कई बार सत्संग में बोले हैं कि तुम्हारी दुर्गती पक्का होगी तुम खिलवार मत समझ लेना अब डर कि जैसे होए भी कोई वैसे अब ऐसी बात नहीं हैं बहुत बड़ा प्राद है तो पूछते हैं तो उनसे कहते हैं कि एक ही उपाय है साथ दिन संस्कृत से स्रीमत भागवत अपने कान में सुनो वो जादू करेगा तो कि तुम्हारे ऐसे महत पापों का नास कर देगा खूली बात है दूसरा कोई पाए लें ऐसा वि भूरी दाजर्ताव कथा अप्रतम तत्त जी वाला जो आनंद बर्धन करने वाला भूले हुए विस्वेयों में जीव कम से कम रामकृष्ण हरी की जो चर्चा सुने लें तो इससे मंगल हो जाए बहुत भगवान की चर्चा में बड़ी सामर्त है बड़े बड़े साधन कर करने वाले जो प्राप्त नहीं कर पाए क्यों भगवान की चर्चा सुनने वालों को भगोत प्राप्ती हो गई मत्हुरे के पड़ोस की बात कहे रहे हैं मत्हुरा के ब्रामन बड़ी बड़ी यग्यां करने वाले थे और भगवान को भगवान नहीं मान पाए और उनकी पत पूरी वैसे रानी थी जैसे सांसारिक रानी होती है उनकी दासी चर्णों में बैठे बैठे हा गोविंद हा कुझ भी आरी वह यह भी नहीं जानती थे वगवान का नाम है उनका रहने तो महारानी अगर यह चर्चा सुनोगी तो ऐसा रोग है कि आपके चड़ जाएगा जीन ब्रंदावन के ठाकुर जी का नाम है और यह चर्चाएं शुरू ही तो सिराने बैठानने लगी फिर गुरू तो गुरू ही रह गए चेला सक्कर हो गया जैसे नहीं कहते तो ऐसे रतनावती भक्त भूप हो गई मूड मुडवा के और ललकार दिया पूरे राज्य और अप ब्रंदावन के चिंतन से भगवत प्राप्ति होती है बगवत स्रवन कता का मतलब है कि जब हम स्रवन किया तो उसका मनन होने लगा चिंतन होने लगा अब भगवत प्राप्ति दुरू लग मूड नहीं भगवत प्राप्ति होती है भगवान कहते है अब्भ्यास योग क्रपा पातर जन है नाम की तरफ ज्यादा लोगों को घशीटे बभगवत चर्चा सुने और दिन में 24 घंटे में अगर 10 हैं मिनट नाम जब कर लें तो काम हो दस मिनट एक नाम एक नाम रजिस्टर में भारी पड़ेगा हम कहते हैं एक बार बोला राधा जिंदगी में अब जब रजिस्टर उनका नापा जाएगा ना एक नाम में पूरा हिसाब बदल जाएगा एक नाम में हिस में उसका हिसाब वूचा होगा बोले जिंदगी वर पाप किया एक बार राम बोला है अब देव हिसाब एक बार राम का तो महाँ वैश्णवाचारे हैं द्वादस वैश्णों में धर्मराजियों वो जानते महिमा इसलिए समस्त पापों का मोचन उसकी अध्यात्मी कुन्नत निश्चित है एक बार नाम लेने कर इसलिए का है भाव को भाव नखाल सहू नाम जपत्मंगल दिस तो सबको नाम जपने की पेरणा और भगवद इस्म्रती में खुद डूबो दूसरों को भी चका चक हाँ यह आप लोगों का जन्म ही इसलिए हुआ है भगवान ने आप लोगों को अपनी भी भूतिय को रूप में इसलिए बेजा है भगवत चर्चा जो हम सुना रहें उसकी कीमत ही नहीं है कोई दे सकता कोई नहीं दे सकता इसलिए भूरिदा जना बड़े दानी कह गए भगवत चर्चा करने वाले बस आप तुश्यंत चरमंतिचा पे ध्या देते हुए और सबको नाम और रूप लीला धाम की महिमा सनाई जगत मंगल कीजिए आप से हम भगवान में डूबी हो दूसरों को भी डूबाइए भगवाल के नाम रूप रस्वे ब्रजवासी है तो आप महापुलोस संतों से यही उर्जा लेकर के फिर सब जिगे वित् एवासी ओं की करपा जो कहते हैं हमारों बाबा यही बात से हम हैं और दरसन करके आँगे पतों चली स्वास्त घडबड़ो तो फिर मेंकी कनियां ते रादा रानी से करपा करेंगे ऐसे आसीरवास बाबा हमें हजार इन वरस तक दे वे हैं और इसी कांती क्योंके महरत जाता हूं सम्में इतनी बड़ी एक क्रांती आई यह सनातन और आपके प्रवचनों को सुन सुन के के लोगों में बहुत बड़ा रुजहान हुआ है लोगों ने मीट मास मदरा इत्यादी का त्याग किया है और वह बहुत ही अच्छा है तो हमने कहा कि ऐसे महापुरुस हमार भरंदावन बास मनें तो बाबा यहां उर्जहा और सबको सक्ति प्रदान कर रहे हैं और हम लोग महराजी ब्रप्रवासी आपके आभारी है जो आप ब्रज में और ब्रंदावन में इसमें उल्टा है कि हम ब्रजवासियों के आभारी है कि उन्होंने टुकडा दे दे करके हमको ऐसा बना दिया टुकडा दिया चरण रज दो चीजों से हमारा पावर है ये रज योब्रम रुद्र शुक नारद भीसम मुख है रालक्षितों न सहसा पुर्शस्य तस्य सद्य वसीकरन चुन मनंत सक्तिम तम राधिका चरण देन मनुष्मरामी ये चरण रज भूख लगेगो मांग खाऊंगो गिनोन सांज सवेरो ब्रजवासिन के जूठ टूक और घरगर चाच महेरो उसी का चमतकार है ये जो चास हजार लोग खड़े होते हैं वहां कृष्णा सरणम से लेके यहां तक और राधा राधा तो कभी-कभी जहला आनंदस्त्र आने लगते जब नौजवान जो होते ना ऐसे पचास-पचास पंक्ति में खड़े राधा राधा जैसे उनकी अलगी स्टाइल होती है नौज यही लिए सब नए बच्चे जो क्लब में जाकर उपद्रों करने वाले व ब्रंदावल की घली देब करने होके राधा बोल रहे यह केवल क्रपा है के हवाच छली है स्री जी की अनुग्रह के वही सब पृताप थे यही साधूल विक्रीड था तो वह सब राधा नाम के धन को सुनके सब दूर हो जाते हैं अपने हम जय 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 श्री रादेश्ट